यह सामने आपको यह वाला पहाड दgement रहा है यह वाला उत यह जो सामने है तो बोल रहें यह वाला पहाड पाकिस्तान के आप्कि Bye मताब बदिना है पाकिस्तानी बैंकर से इस साइड झे आप इल्ग में § तो यह देख li जो यह है एक स्कूल यहां का अच्छूरा अभी लंच का टायम है तो बच्चों के आप में आप प्लेट्स देख रहे होंगे यह देख लो मैं प्यारे बच्चे है यार सब्सक्राइब यह दिख से कुछ बच्चे शाहिद गर जा रहे खाना खाने कले अभी लंच ब्रेक है कि इंटर्स में क्या होता है ना रोड जो है रोड कोनेक्ट्विटी यहां की बिलकुल बंद हो जाते है बड़की वाजा से तीन-चार महीं ने बंद रहता तो यह जो है यहां से हलिक हेलिकोप्टर आता जाता है तो यहीं पर लेंड होता है यह देख लीजे सामने अब यह देख लिए यहां पर लैंड होते हैं मुझा से नहीं पर सही है वह सामने देख लोग पॉली स्टेशन यह मैं पाकिस्तान वाली साइड वाली वीडियो देखिए ना मतलब कुछ व्लोगर्स की तो वह इसी तरह सेम दिखता है यार मतलब बिल्कुल ना सेम मुझे वही फील्ड जैसे आ रहा है वह सामने पॉली स्टेशन है और यह मेरा दोफ्स जादा ही शाहिए यार मतलब यह र बहुत जबर्दस्त है तो यहां से देख लो दोस्तो यह सामने आपको दिखेगा जैन के बैंक यह देख लो तरी एक्सेशन करके आपको दिखा देखा देख लो यहां से एज्डिया मोफिस भी वही पे साथ में मतलब यार क्या ही जबर्दस लग रहा है यहां से कुछ इस अधर का दूर्दस्रेक्शन थे बताब बनाई नहीं है और यह देख लो बीशी तरह ही है बजली तो बाकी यहां से लेख लिखना किस तरह का व्यू है इस सामने से प्रै आसे व्लोग में जितरा ज्यादा सिंपल व्लोग में उत्या ज्यादा अच्छ लिख्ट है क्यो वहां से अब क्या मेरी और्डियंस को बताईए कि सबस्क्राइब करने के लिए बहुत सबस्क्राइब करना बनता है जैन्वन है तो वह जो सामने आपको पीक दिखे रही ना हवागादून पीक उसके बिल्कुल नीचे थे हम वहां बिल्कुल सामने वहां तक हम गए थे वहां से साइट से वह दिखेंगी और अगर हम गाड़ी में आते तो इतना कुछ दिखाने नहीं आता तो अब ही थोड़ा बॉड़ी में हो जाएगी क्योंकि काल पर सुआ में उपर चड़ना है वही ऑंटेंस पे तो थोड़ा ज़रूरी होता है जिसको भी गुरेज आना ह यहां रह सकते हो अराम से तब आप मस तरीके से आ सकते हैं तो यहां पर बहुत सारी केंपिक साइट्स हैं यह दिख लो सामने ही हमारे एक और है रिवर रंस कैम्प साइट यह देख लो सामने क्या जबर्दस्त है यह बाइच साब यह दिख लो रिवर रंस कैम्प साइट यह दिख लो अब अचल के मिरी खा देता हूं यह देख लो वाई अब अरदस्त है यार मतलब होटल के यह इसके सामने और बंदा गूमने आता तो के टेंट में रहने में मज़ा आता है तो अशी दिख लिए यह देख लिए यार तो दूस्तो अभी टाइम आया है चे और अभी हम जा रहे उपर एक व्यूपाइंट है और मेरे दूस ने का कि वहाँ से संसेट बहुत जबर्दस दिखता है तो संसेट चेज करने जा रहे हैं हम तो वह उपर आपको दिख रहा होगा वहां से सामने से दूप आ रहे हैं तो नहीं दिखेगा लेकिन यहां पर आपको दिख रहा होगा हलका सा तो वहां पर अब हम जा रहे हैं तो देखते जारा कि हम संसेट चेज कर पाएंगे वैसे हो गाई क्योंकि यह मुसम बहुत अच्छा है तो लगीली हमें दिखेगा आज संसेट तो देख रहता है कि यहर कितना सथे रहता और वहां से वियू काफे ज़बरदस दखे रहा क्योंकि विलेज से काफी दूर है तो वहां से व्लेज काफे ज़बर दखता होगा eo कि वहाँ पर आर्मे रहती है हां सही में तो मतब सामनों कैसे जाते हैं नहीं यार अरे भाई मतब वहाँ पर यार मतब ऐसी पहाड़ी पर रहते हैं हैं और यहां से दिखे डिख रहे हैं और यहां से दिखे यह सामने का यहां कि यहां से दिख रहे है बूती मस्त है अगर तो लोक सभी सलावत मैं मैं हिरे देख लिए यह सिंदे house राइड देयन है और यहां से लेक्ट द blijily कर दो यह जहां देखंदा मैं तो यह जो अपको सामने या दिख को अधिक तो उससे फिर आगे मरकूट और फिर अच्छूरा जहां हम सुबा के टाइम गए थे ना यहां पर खातुन सुप्रिंग है कि विए आप समझ लोगे विव पाइंट एक पूरी विए यहां से जबर्दस विए दिखता है यहां पर केमप साइड भी है जैसा सामने आपको टैंट्स वगरे दिख रहे हैं जबर्दस छोटा सा कुछ दुकान भी है का तो डोस्तों आपको ये वाला पहाड देख रहे ये वाला वो यह voltar पहाड जो है पाकिस्तान के मासे है अधा माद नहीं साइड जो है यह इंडिया के पास यहां से इंडिया तो मतलब क्या वात है तो अभी हम पिछली साइड चलते हैं वाली साइड यह व्यूप्वाइंट है और यह वाला साइड जैसे मैं आपको पहली बताए जो यू कट में हैं तो वहां पर इंडिया नार्म में रहती है कि देखिए और वह उस वाले साइड में ने जैसे आपको पहले का कि यह वाला साइड जो है यह वाला वापे पाकिस्तान के बेंगर से मतलब क्या इस साइड पाकिसान हो यह आप इंडिया तो दोस्तों पूरे दिन में आपको दिखाया पूरा गुरेस व्लेज का टॉर और श किस जगए पर कैम साइड है अगर आप आएंगे तो कहीं पर व्याब रहाए सकते हैं बहुत सारी कम साइड है लेकिन अभी हम जा रहें एक दबरदसी लोकेशन पर तो मुझ तसिर्ब़ाई के दोस्ते हैं वहाँ पर तो उनी के बाद हम जा रहें हैं और हम रह रहे हैं मैं फिर भी आप लोग को बता दूँगा कि लोग क्या लेते हैं कि तरह पर्सन वभले टेंड में कितना लेते हैं अभी वहाँ पहुंच आप पहुंच के पाथा जले घा तो फिला हम पूंच ने कि हम पैदर चल रहे हैं अभी सामने शायद हमारे दोस्त है वो देख लो सामने camp sites lights आपको दिख रहे होंगी और यहाँ पूरे में से जो है camp sites है यह देख लो यहाँ पर भी camp site है वो जो दरिया उसके उस side भी camp sites है मतलब यह जो area है यहाँ सारे में से camp sites है तो अभी हम थोड़े time में पूछते है और देखते जरा की किस तरह की facilities है वहाँ पर यह देख लीजिए दोस्तों यहाँ से tents और यह है मुदसर के दोस्त की camp site यह देख लीजिए यहाँ से lights lights एक दम मस्त जली हुई है यह देख यह केच्वा के tent से साइज से और यह है wildcraft के तो यह है हमारे tent आज का हमारे night stay wildcraft का tent है कफी बढ़िया यहर जरा अंदर से देखते हैं ओ जबरदस्त बढ़िया यहर सही है यहर मतब ठंड रहे रहने ही लगे गुड है तो अभी मैं वीडियो के लास पर आप लोग को बताऊंगा साहरा कि मतब यह कितना लेते है नाइट का six percent four percent five percent three percent तो बस बने रही है चलाल कुछ इस तरह का अंदर से लोग नाइट भी है बढ़िया बढ़िया यार और वह आगी तक सारी केंप साइट से भाई यहां से भी सामने से भी और यह गाड़ी यहां पर पार्क है पार्किंग लिए भी बहुत जगे है तो बढ़िया यार मज़ा आ जाए यार उस तो यह था हमारे टैंट राज को और कुछ इस तरह का वेवेवेश सामने हरिवरसाइड कैमपिंग सामने से दरिया जा रहा है जो क्रिशन गंगा इसका बूती है नीलम और यहां से देखेंग लो भाई कैसे इंसे है और इस सामने से यह यह दिखा दिखा होगा भी यहां से भी वह अग्य तक है तो जबर्दस अज़े बाई उस तो कुछ इस तरह का विभी ब्लाइन से जागे है और हम चलेंगे अबी वापस जहां से अब आज हम करेंगे थोड़ा सा प्लैन और ठोड़ी चीजे जमा करेंगे जोग काल हमस्टार करना अपना ट्रेक